अब आप भी हमारे पसंदीदा टॉइस और रहे थे तो अब उनके सब्जेक्ट्स भी बढ़ रहे थे इसलिए स्कूल में अब उन दोनों के लिए पहले जो आप्शनल सब्जेक्ट था अब वो कंपल सरी बन गया उस सब्जेक्ट का नाम था ड्रोइंग चिंकी को ड्रोइंग काफी पसंद था लेकिन जब भी चिंकी ड्रोइंग का नाम सुनती तो उसे टेंशन आ जाता था क्यूंकि उसकी ड्रोइंग इतनी अच्छी नहीं थी और उसके कारणों से एक बार बह सर की तरफ देख रहे थे सबका ध्यान सरी की तरफ था लेकिन चिंकी अपना खुद अलग से ड्रोइंग बना रही थी और अचानक सर की आवाज आई तो ड्रोइंग कौन बनाएगा यहां ब्लैक बोड पर चिंकी बेटा तुम आओ चिंकी का तो ध्यान ही नहीं था तो वो ड्रोइंग कैसे निकालती उसने अपनी गलती मान ली और सर को बताया सर जब आप सिखा रहे थे तम मैं अलग ड्रोइंग बना रही थी मेरा ध्यान नहीं था फिर क्या था सर ने चिंकी को डाटा और तब चिंकी ने ठान लिया कि वो मोर का ड्रोइंग सीख कर ही रहेगी च उसे थोड़ा सीखने की ज़रूरत थी गट्टू चिंकी स्कुल से घर लोट कर आए गट्टू जोर जोर से हसने लगा और चिंकी मायूस हो गई लेकिन तभी मम्मी वहां आ गई बच्चो मस्ती नहीं मम्मी ये गट्टू मुझे चिडार आये मेरी ड्रोइंग को लेकर क्यों गट्टू ऐसा नहीं करना है इसे मोर का ड्रोइंग बनाना नहीं आया चिंकी बेटा, तुम टेंशन मतलो, मेरे पास एक आइडिया है, तुम्हारा Rainbow Drawing Classes में एडमिशन करवा देते हैं, तुम टेंशन मतलो इसलिए चिंकी का मोड उत्रा हुआ था, लेकिन जैसे ही मम्मी ने ड्रॉइंग क्लास के बारे में कहा, चिंकी खुश हो गई, मम्मी ने ये देख लिया था, इसके बाद गट्टू चिंकी दोनों की ड्रॉइंग क्लास में एडमिशन हो गई, क्लास का नाम था Rainbow Drawing Class, क्लास मे पहुचने पर, सभी बच्चे एक्साइटेड लग रहे थे, क्योंकि आज से उनकी ड्रॉइंग की क्लास शुरू होने जा रही थी, सब के चहरे पर स्माइल थी, और सभी अपनी अपनी लाइव ही चीजे दिखा रहे थे, देखो देखो, मैंने वाटर कलर्स लाए हैं, और तू, मेरे पास है पैंसिल कलर्स, देखो, ये कितने सारे कलर्स हैं, मैंने तो यार वैक्स कलर लाया है, मुझे पेंटिंग्स में रंग बढ़ना अच्चा लगता है, सभी दोस्त एक दुसरे को कलर्स दिखा रहे थे, और अपने अपने प्लांस बता रहे थे, भूशन जिससे मैं बनाऊंगा अलग-अलग ड्राइंग, और तुरंत उसके बाद गट्टू ने हाथ में ब्रश लिया, और कहा, ये तो बहुत बढ़िया ब्रश है, भूशन, वाव, मैं भी इससे ड्राइंग बनाऊंगा, वो भी अलादीन का चिराग, सभी बहुत इंजॉय कर र चिंकी ड्राइंग बनाना ही बूल गई, क्लास में बच्चे जोर-जोर से हसने लगते हैं, और तभी ड्राइंग सिखाने वाले सर वहां पहुंचते हैं, रेंबो क्लास में सिखाने वाले ये सर ड्राइंग सिखाने में बहुत फेमस थे, आते ही उन्होंने सब बच्चों स और साथ ही मुझे ये बताना कि आपको कौन सा ड्रॉइंग निकालना अच्छा लगता है एक एक करके बच्चे अपना नाम बता रहे थे और साथ ही मैं उसे कौन सा ड्रॉइंग निकालना है उसका नाम भी बता रहे थे गट्टु ने कहा मुझे अला दिन का चिराग निकालना है इसके बाद भोशन ने कहा मुझे पानी में तरति जाज का ड्रॉइंग बनाना है सब ने अलग-अलग चीजे बताई और जैसे ही चिंकी की बारी आई तो वो चुप थी तो सर ने कहा बताओ चिंकी तुम्हें कौन सा ड्रॉइंग निकालना पसंद है अरे अरे डरो मत यहां हम सारे तुम्हारे दोस्त है सर मुझे ड्रॉइंग बहुत पसंद है लेकिन अच्छी तरह से नहीं आती मुझे डर लगता है कि मैं खराब ड्रॉइंग ना बनाऊ इसमे डरने की क्या बात है चिंकी मैं तुम्हें अच्छा ड्रॉइंग बनाना सिखाओंगा बात ये थी कि मम्मी से ड्रॉइंग वाले सर को ये पता चला था कि चिंकी वाक्षी सारे सबजेक्ट्स में बहुत होशियार है ड्रोइंग भी निकालना उसे आता है बस उसे और शार बना दो ड्रोइंग सब्जेक्ट में तो सर ने चिंकी को क्लास की बाद कहा चिंकी बिटा, यहां आओ जी सर चिंकी, मैंने सुना है तुम सारे सब्जेक्ट में बहुत अच्छी हो, है ना? लेकिन सर, ड्रोइंग बहुत हार लगता है मुझे लेकिन तुम्हें ड्रोइंग पसंद तो है ना? हाँ देखो, कोई भी सब्जेक्ट हार नहीं होता और जो हमें पसंद है वो बिल्कुल भी हार नहीं होता अगर हम मन लगा कर काम करते हैं मन लगा कर पढ़ते हैं तो सब हार चीजे इजी हो जाती है उसी तरह ड्रोइंग भी है तुम्हें काम करो कल तुम्हें जैसा आए वैसा एक ड्रोइंग निकाल कर लाना क्लास के बाद जब गट्टू चिंकी घर आते हैं तो मम्मी पूछती है गट्टू चिंकी कैसी रही तुम्हारी ड्रोइंग की कलास हम सब अलग कलर्स लेकर आय थी और पता है भूशर तो कलर्स का ब्रश लेकर आया था और हमें होमवक में ड्रोइंग निकालने के लिए भी कहा है तुम बताओ चिंकी हाँ मम्मी बहुत मसा आया सर भी बहुत अच्छे उन्होंने अच्छे से समझाया अब चिंकी के चहरे पर पहले जैसी मायूसी और डर नहीं था वो भी बहुत एक्साइटेड नजर आ रही थी मम्मी समझ गई थी कि चिंकी का ड्रोइंग को लेकर जो डर था वो खत्म हो गया है बाद में गट्टू और चिंकी ने अपनी अपनी ड्रोइंग बनाई और दूसरे दिन क्लास में उसे ले कर गए तो सर ने सभी को दोनों की ड्रोइंग दिखाई सभी बच्चे गट्टू और चिंकी के लिए तालिया बजाएंगे सर के कहते ही पूरे क्लास में तालियों की गुन सुनाई देने लगी गट्टू तो अच्छी ड्रॉइंग निकालता ही है लेकिन चिंकी जो कल तक ड्रॉइंग सब्जेक्ट से डरती थी उसने भी बहुत अच्छी ड्रॉइंग बनाई है उस दिन से चिंकी को ड्रॉइंग सब्जेक्ट सुनकर कभी डर नहीं लगा हाट लगने वाला ड्रॉइंग सब्जेक्ट चिंकी के लिए आसान बन गया वेरी गुड चिंकी अब ऐसे ही अलग-अलग ड्रॉइंग बनाते रहना हाँ सर तैंक्यू सर आपकी वज़े से उम्में अच्छी ड्रॉइंग बना सकती हूँ उसके बाद जब बच्चों की एक्जाम हुई तो चिंकी को ड्रॉइंग में बहुत बढ़िया मार्क्स मिले थे उसे सबसे ज्यादा मार्क्स मिले इस तरह रेन्बो ड्रॉइंग क्लास में चिंकी का ड्रॉइंग और भी बढ़िया हुई और उसके बाद चिंकी ने बहुत से चित्र बनाए मोदी जी का इंटर्वियू गट्टू और चिंकी स्कूल से घर आते हैं तो सारा घर सर पर उठा लिते हैं मम्मी मम्मी कहा हो आप पापा चल दियाओ अब आज सुनकर पापा मम्मी काम छूड़ कर हॉल में आते हैं क्या हुआ बच्चो दोस्तों के साथ जगड़ा करके आए हो क्या नहीं मम्मी वो बात नहीं है तो फिर कोई अक्सिडेंट देख लिया क्या क्या पापा आप वो बात नहीं है अरी तो फिर बताओ ना क्या बात है बात सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे होश तो हमारे अभी भी ठीक आने नहीं है तुम जल्दी बताओ बात क्या है पापा मम्मी हम मोदी जी का इंटर्व्यू लेने वाले हैं क्या कहा था ना आपके होश उड़ जाएंगे कानों पर विश्वास नहीं हो रहा क्या सच में तुम दोनों मोदी जी का इंटर्व्यू लेने वाले हो हाँ पापा हम मोदी जी का इंटर्व्यू लेने वाले हैं कब? कहा? कैसे? और तुमने हमें बताया क्यों नहीं पहले? अरे मम्मी, आज ही तै हुआ है, फिर पहले कैसे बताते? मतलब आज अचानक एकदम कैसे तै हो गया? अरे पापा, स्कूल में मिश्रा सर ने आज एक प्रोजेक्ट दिया है, इसलिए आज ही तै हुआ मतलब मोदी जी का इंटर्व्यू ये तुम्हारा प्रोजेक्ट है? हम आपका मजा ले रहे थे, आमने सामने बैठ कर मोदी जी का इंटर्व्यू नहीं लेना है बस इंटर्व्यू के लिए सवाल तयार करने है, यही हमारा प्रोजेक्ट है मिश्रा सर इंटर्व्यू का टॉपिक सिखा रहे थे तो उनोंने प्रोजेक्ट दिया कि तुम जिस व्यक्ति का इंटर्व्यू लेना चाहते हो उनके लिए सवालों के लिस्ट बनाओ और मोदी जी हमारे कितने फेवरेट है यह आपको पता है इसलिए हमने प्रोजेक्ट के लिए उनको चुना क्या बच्चो तुमने तो हमें डरा ही दिया था पापा मम्मी क्या आप हमें सवाल निकालने में मदद करोगे बिल्कुल करेंगे मोदी जी हमारे भी तो फेवरेट है फ्रेश होकर गट्टू चिंकी मम्मी पापा के साथ सवाल निकालने बैठ जाते है पहला सवाल क्या पूछा जाए तुम ही सोचो इंटर्विव तो तुम्हें ही लेना है मोदी जी आपका नाम क्या है अरे पागल वो तो सब को पता है मोदी जी का नाम मोदी जी है गूगल कर उनका पूरा नाम आएगा तो फिर इस सवाल को ही हटके बनाते है वो कैसे? मोदी जी आपका बच्पन में निकनेम क्या था? कैसा है? ये तो सच में हटके है क्योंकि बच्पन में तो सब के निकनेम होते हैं ये सवाल लिख लो और चिंकी सवाल लिखती है दूसरा सवाल क्या पूछे सोचो सोचो आपका फेवरेट आनिमल मैं शुर हूँ शेर ही होगा तू क्यों जवाब दे रही है जवाब मोदी जी देंगे ये सवाल लिख ले मोर वो तो सबको पता है इनका मोर के साथ वीडियो भी देखा है सबने तो ऐसा करते हैं हम लिखते हैं मोदी जी आपके पास मोर कैसे आते है वो आपसे डरते नहीं पापा सही है ना बहुत अच्छा है तुम दोनों मोदी जी से जो पूछना चाहते हो वो लिखो तीसरा सवाल क्या आपने कभी गिल्ली डंडा खेला है तुम खेलते हो इसलिए ना तो तू भी पूछना मैंने मना थोड़ी गया है ठीक है मोदी जी क्या आपने कभी रंगोली बनाई है चिंकी के इस सवाल पर मम्मी, पापा और गट्टू हस पढ़ते है हस क्यों रहे हो मैं सच में उनसे यही पूछना चाहती हूँ अरे गुसा ना हो बेटा अच्छा सवाल है बच्चे मन के सच्चे होते हैं उनका कोई भी सवाल गलत नहीं होता तुम तुमारे मोदी जी से जो सवाल पूछना चाहते हो बे जीजक पूछो इस प्रकार गट्टू और चिंकी मोदी जी के लिए सवालों के लंबी चौडी लिष्ट बनाते हैं हो गए सारे सवाल प्रोजेक्ट रेडी ये है अरे अभी भी काम बचा है इस प्रोजेक्ट को अच्छे से प्रोजेक्ट पेपर पर लिखकर फाइल भी तो करना है और एक काम बचा है वो कौन सा? देखो तुमारा प्रोजेक्ट तो बन गया अब ये सारे सवाल एक लेटर पर लिखो हम मोदी जी को वो लेटर भेजेंगे कैसा आइडिया है? ये आइडिया सुनकर गट्टू और चिंकी उचलने लगते है पापा, क्या सच में मोदी जी हमारे सवालों का जवाब देंगे? ये आइडिया सुनकर गट्टू और चिंकी उचलने लगते है पापा, क्या सच में मोदी जी हमारे सवालों का जवाब देंगे अरे भाई जरूर देंगे मोदी जी बच्चों को कभी नाराज नहीं करते या सुनकर गट्टू और चिंकी मोदी जी को लेटर लिखने बैठ जाते हैं अगर आपको हमारी वीडियोज पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें